नमस्कार दोस्तों, आज की पुस्तक का नाम है Yogi Ki Amar Katha और इस पुस्तक के ऑथर और पब्लिशर श्री हशविंदर सिंह पठानिया जी हैं। आज इस पुस्तक की प्रस्तावना को मैं पढ़ने जा रही हूँ और जिसके माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि आपको यह पुस्तक क्यों पढ़नी चाहिए, इस पुस्तक में लेखक क्या-क्या बताना चाहते हैं और आपको इस पुस्तक से क्या जानकारी उपलब्ध हो सकती है। चलिए सुनते हैं प्रस्तावना। सिद्ध योगी बाबा बालक नाथ जी कलयुग के अवतार माने गए हैं। शिव के परम भक्त आचार्य विष्णु और देवी लक्ष्मी के पुत्र, गुरु दत्तात्रेय के शिष्य, गुरु गोरखनाथ के प्रिय, राजा भर्तृहरि के संगी, माता रत्नों के लाडले और भक्तों के प्राणाधार बाबा जी का जन्म आज से लगभग 2100 वर्ष पूर्व गुजरात के काठियावाड़ और जूनागढ़ क्षेत्र के आसपास हुआ। माता और पिता दोनों ही परम शिव भक्त थे और शिव की कृपा से उन्होंने देव बालकनाथ रूपी दिव्य आत्मा को अपने पुत्र के रूप में प्राप्त किया। जिस समय बाबा बालकनाथ जी का जन्म हुआ उस समय भारतवर्ष धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से शैव वैष्णव शाक्त को मानने वालों में बटा हुआ था। निर्गुण और सगुण ईश्वर की चर्चा चहुं ओर हो रही थी। ऐसे में भगवान दत्तात्रेय ने धर्म की तीनों शाखाओं का आपस में समन्वय करवाया और सनातन के सत्य स्वरूप से जनसाधारण को अवगत कराया। अपने गुरु के पद चिन्हों पर चलते हुए सिद्ध योगी बाबा बालकनाथ ने परमार्थ को ही जीवन का लक्ष्य बनाया। धर्म के नाम पर फैलाए जा चुके अंधविश्वास और रूढ़िवाद को बाबा जी ने झंझोर कर रख दिया। अपने गुरु की भांति वह भी सनातन धर्म के सच्चे स्वरूप को जनसाधारण तक लेकर आए, जिसमें ऊंचा और अथवा कोई नीचा ना था। निर्धन और धनवान समान रूप से उनके स्थान पर आकर नतमस्तक होते थे और सिद्ध योगी भी उनके साथ एक जैसा व्यवहार करते। यही पद्धति और परंपरा आज भी बाबा जी के मुख्य मंदिर दियोट सिद्ध में और अन्य सभी स्थानों पर प्रचलित है। बाबा जी के बारे में जो साहित्य उपलब्ध है उनमें उनके पिछले जन्मों के बारे में बहुत ही संक्षिप्त वर्णन, केवल नाम आदि हैं और बाबा बालकनाथ रूप में उनके चौथे जन्म का जो साहित्य उपलब्ध है वह केवल माता रत्नों के यहाँ उनके पाली बनकर बिताए गए बारह वर्षों के इर्द गिर्द घूमता है। यदि आज के परिदृश्य में देखा जाए तो आज की युवा पीढ़ी अपनी सांस्कृतिक धरोहर के साथ जुड़ना तो चाहती है, परंतु अपने मन में उठते प्रश्नों के उत्तर की भी अपेक्षा करती है। इस पुस्तक को लिखते समय इसी बात का अधिक बल दिया गया है कि बाबा जी के सभी जीवन पर समुचित प्रकाश डाला जा सके। उनके जन्म का कारण, उनके द्वारा किए गए कार्य, उन कार्यों का सनातन के लिए महत्व और उन कारणों से उत्पन्न पर, परिणामों का प्रभाव जो आज भी जनसाधारण के जीवन पर स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है, उन सभी कारक तथ्यों को इस पुस्तक में सजोने की चेष्टा की गई है। लेखक एक ऐसे धार्मिक परिवार का सदस्य है जो नवनाथों में से एक बाबा भर्तृहरि जी और सिद्ध योगी बाबा बालकनाथ जी को अपना आराध्य मानता आया है। पूर्वजों के द्वारा स्थापित धार्मिक रीति रिवाजों और परंपराओं का आज भी इस परिवार के द्वारा पालन किया जाता है। बाबा भर्तृहरि जी का भव्य मंदिर लेखक के पैतृक गांव में विद्यमान है, इसलिए इस पुस्तक का लेखन पूर्ण श्रद्धा भाव, भक्ति भाव तथा अपने आराध्य बाबा भर्तृहरि जी और बाबा बालकनाथ जी के प्रति समर्पण भाव के साथ किया गया है। बहुत गहन खोज और से दूर क्षेत्रों की यात्राओं के पश्चात ही लेखक को बाबा बालकनाथ जी के पूर्व अवतारों स्कंद, कौल और महाकौल के संबंध में कुछ लोक गाथाओं, कथाओं, लोक साहित्य, नाथ साहित्य, दत्तात्रेय साहित्य, गोरक्षनाथ साहित्य तथा कथाओं, मतेंद्र नाथ साहित्य, निपदेश की यात्रा, सागर तटीय क्षेत्रों की यात्राओं तथा जनश्रुतियों और जनस्मृतियों से भी जानकारी एकत्रित हुई है। उन्हीं के आधार पर सिद्ध योगी बाबा बालकनाथ जी के चारों जन्मों स्कंद, कोल, महाकोल और बाबा बालकनाथ के बारे में लिखने का सामर्थ्य और आशीर्वाद प्राप्त हुआ है। इसमें कोई संशय नहीं कि लोक साहित्य और कथाएं कालांतर में अलग अलग रूपों में विलुप्त और पुनः प्रकट होती रहती हैं, परंतु फिर भी मन में को शिव के चरणों में स्थापित कर राजयोगी बाबा भर्तृहरि जी का स्मरण करते हुए और सिद्ध योगी बाबा बालकनाथ जी के प्रति अगाध श्रद्धा भाव से ओतप्रोत हो श्रुतियों और स्मृतियों पर आधारित कथाओं को यथा योग्य सत्य के समान मानकर ही इस रचना का लेखन किया गया है।
इसका प्रयोजन केवल बाबा बालक नाथ जी के संपूर्ण जीवन पर प्रकाश डालना भर है। किसी की श्रद्धा, भावना, भक्ति भाव या आस्थाओं को हानि पहुंचाना तथा उन्हें असत्य सिद्ध करना इस लेखन का प्रयोजन कतई नहीं है। इसलिए पूर्ण विनम्र प्रार्थना है कि त्रुटियों को क्षमा करने की कृपया करें। धन्यवाद। आशा है आपने ये प्रस्तावना अच्छे से सुनी होगी। मेरी एक रिक्वेस्ट है सभी सेवक, बाबा बालक नाथ जी के सेवकों से और भक्तजनों से कि एक बार यह पुस्तक ज़रूर पढ़ें और अपने आसपास लोगों को पढ़ने के लिए प्रेरित भी करें। जब हमारे आराध्य इसको के बारे में हमें संपूर्ण जानकारी संक्षिप्त रूप में आ, मिल रही है, बहुत अच्छे से मिल रही है, एक ग्रंथ के रूप में मिल रही है, तो हमें उसको पढ़ना चाहिए और और लोगों को भी पढ़ने के लिए प्रेरित करना चाहिए कि जिससे हमारी आगे आने वाली पीढ़ी हमारे आराध्य को जान सके, समझ सके, उनकी शिक्षाओं पर चल सके। चलिए अब आती हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।